आजकल जो सबसे बड़ी समस्या है जिसके कराने समझ है आप मुझे बताइए आप एक्जाम देने जाते हैं मतलब आप फिजिकली क्या करते हैं आप फिजिकली पैन हाथ में पकड़ करके लिखते हैं यही करते हैं दिमाग अपना काम करता लेकर आप क्या करते हैं लिखते है आज के यूग में आई पैड के काराण कॉंपूटर के काराण मोबाइल के काराण मेरी लिखने की आदत धीरे धीरे कम हो गई है जब भी एक्जाम में लिखना होता है इसका मतलब हुआ कि मुझे अगर एक्जाम के लिए त्यार करना है तो मुझे अपने आपको लिखने के लिए भी त्यार करना है आज कल बहुत कम लोग हैं जिनको लिखने की आदत है और इसलिए डेली जीतना समय आप अपने पठन पाठन में लगाते हैं स्कुल के बाद उसका मिनिमम फिप्टी परसंट टाइम मिनिमम फिप्टी परसंट टाइम आप खुद अपनी नोटबुक के अंदर कुछ न कुछ लिखेंगे हो सके तो उस विशे पर लिखेंगे और तेन बार चार बार खुद का लिखा हुआ पढ़ेंगे और खुद का लिखा हुआ करेक्ट करेंगे तो आपका जो improvement होगा किसी की मदद बिना इतना बढ़िया हो जाएगा कि आपको बाद में लिखने की आदत हो जाएगी तो कितने पेज़ पे लिखना इतना लिखने में कितना समय जाता है ये आपकी mastery हो जाएगी कभी-कभी मन से विशय आपको लगता है ये तो मुझे आता है जैसे आप माननी जो कोई बड़ा प्रसिद्ध कोई गाना सुन रहे है गाना बज रहा है तो आपको लगता है ये गाना तो मुझे आता है क्योंकि आपने बहुत बार सुना है लेकिन एक बार गाना बन करके तो पता चलेगा नहीं आज सुनते समय जो मेरा कॉंफिडेंस था मुझे अच्छा लगता था और आता था हकीकत में मुझे आता नहीं था मुझे वहाँ से प्राम्टिंग होती थी इसलिए मुझे वह लाइन याद आ जाती थी और उसमें भी परफेक्ट शब्द के सबन में क कि कृपा करके आपकी एक्जाम में एक बड़ी चैलेंज होती है लिखना कितना याद रहा सही रहा गलत रहा सही लिखते हैं गलत कि तो वो तो बात का भीश है आप अपना ध्यान प्रैक्टिस में इस पर कीजिए अगर ऐसी कुछ चीजों पर अगर आप ध्यान केंद्रित करेंगे मुझे पक्का विश्वास है कि एक्जाम हॉल में बैक्टें के बाद जो अनकमफोर्ट या प्रेसर फिल करते हैं वह अपको लगे गा ही नहीं क्योंकि आप आदी है अगर आपको तैरना आता है तो पानी में जाने से डर नहीं लगता है आपको क्योंकि आप तैरन आपको लगता है हाँ पहले हाथ पर पर दिमाग से खब कर लिया अंदर जाते ही पिर मुसिबत शुरू हो जाती है लेकिन जिसने पानी में प्रक्टिस शुरू कर दी उसको कितना ही गहरा पानी क्यों हो उसको भरोसा होता है मैं पार कर जाओंगा और इसलिए प्रक्टिस बहुत आवशक है लिखने की प्रक्टिस बहुत आवशक है और लिखना जितना होगा शार्पनेस जदा आएगी आपके विचारों में भी शार्पनेस आएगी और अपनी लिखी हुई चीट को तीन बार चार बार पढ़के खुद करेक कीजिए जितना ज़्यादा खुद क अगल में वो बड़ी स्पीड से लिख रहा है मैं तो तीसे क्वेस्चन पर अड़ा हुआ हूं वो तो साथ में पर चला गया दिमाग इसमें मत खपाईए बाबा वो साथ में पहुचे नव में पहुचे करें न करें वो पता नहीं वो सिनेमा की स्टोरी लिखता होगा तुम अपने पर भरोसा करो तुम अपने पर भरोसा करो अगल बगल में कौन क्या करता चोड़ो जितना ज्यादा अपने आप पर फोकस करोगे उतना ही ज्यादा आपका क्वेस्चन पेपर पर फोकस होगा जितना ज्यादा क्वेस्चन पेपर फोकस होगा इतना ही आपके answer के एक एक शब्द पर हो जाएगा और ultimately आपको परणाम उचित मिल जाएगा